नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस यूटूब चनल पर दोस्तों आज जब वेकेंसी अपडेट लाए हूँ आप लोगों के लिए वह लाए हूँ बीएल के तरफ से भारत इलेक्ट्रोनिक्स की तरफ से दोस्तों वेकेंसी अपडेट आ चुकी है अगर आपने करके रखा है और 10th प्लास आइट आई है आपके पास तो आप पूरे आल ओबर इंडिया से फार्म को एपलाई कर सकते हैं दोस्तों इसमें आपको जो है एक अच्छी खासी सेलरी के साथ जो है आप अपरेंट्शिप कर सकते हैं दोस्तों अपरेंट्शिप करने के बिना ज होगा और नाहीं आपकी कोई फीस लगने वाली है आपका जो है डारेक्ट सेलेक्शन होगा और नाहीं इसमें किसी प्रकार का इंटर्व्य होने वाला है अगर हम बात करें सीटों की तो जैसा कि आप देख सकते हैं फिल्टर ब्रांच के लिए नंबर ओफ वेकेंसी आपका 16, Turner के लिए जो है चार सीटे हैं, Electrician के लिए 14 सीटे हैं, Electronic Mechanic के लिए आपका 19 सीटे हैं, Mechanist के लिए 5 सीटे हैं, Draftman Civil के लिए उनके लिए 4 सीटे हैं, Draftman Mechanical के लिए आपका 9 सीटे हैं, Refrigeration and AC के लिए आपका 4 सीटे हैं और आपका जो है Electro Platter के लिए जो मेल होते हैं उनक के लिए चार रखी गई है उस्तों अगर हम बात करें इस टाइप एंड की तो जिन्होंने भी दो साल का डिप्लोमा करके रखा है उनको जो है एक अच्छी-खासी सेलरी मिलेगी 8196 रुपे पर मंत के इसाब से इसके लाव़ जो वेल्डर है या वेल्डर के अलाव़ जो अगर हम बात करें टूल्टल नंबर ओफ सीटे की तो आपको जो है टूल्टल नंबर ओफ सीट देखने को मिलेगी 150 वन फिप्टी सीटों पर जो है आपका वैकेंसी अपडेल्ट है दोस्तों और आप देख सकते हैं सेलरी कि आपको जो है अप्रेंसिप के टाइम में एक अ अच्छा चांसे से अच्छी सीट है दोस्तों इसमें जो है आपका सेलरी वेक अच्छी खासी मिल रही है और आप वाल ओपर इंडिया से अपलाई कर सकते हैं अगर हम बात करें कि तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि 31 मार्स तक जो है आपका होना चाहिए और आपकी जो एज है वह कम से कम 21 साल होना चाहिए दोस्तों 21 साल जो एज है आपकी ज्यादा से ज्यादा 31 मार्स 2020 तक हो सकती है इसमें एज रिलेक्शेशन मिल सकता है इस टीएस्टी वालों को इसके लाव जो ओबीजी के लोग है उनको तीन साल का जो है एज में छूट मिल सकती है आपको ज करें कि आपको जो है किसे करना है तो ऐपलाइ करने का जो क्राइटरिया है दोस्तों आपको जो है ओनलाइन के माध्यम से करना गजिए और हम यह में आपको सारा जो है बेल्टा नहीं करना है 16 मार्च दो है आपकी last date रखी गई है इस तारीक तक आपको form apply करना है जैसा कि आप देख सकते हैं MHRD की website पर जाना है आपको click on apprenticeship पर click करना है इसके बाद आपको second option चुलना है वहाँ जाने के बाद click on candidate registration application तीसरा जो है आपका जो आयगा form आयगा form को apply करना है सब कुछ भरना है आपकी सारी जो जानकारी है भरने के बाद आपको submit कर देना है सब्मिट करने से पहले जो है दोस्तों आपको सारी चीजे देख लेना है कि आपका नयम इसके लावा जो है आपने कहीं जानकारी छोटी तो नहीं है सारी जो जानकारी है आपको इसी वीडियो में मिल जाती है कि आपका establishment कैसे करना है इसके लावा आपको कैसे apply करना है कहां कहां चुनना है सब कुछ आप एकी वीडियो में देख सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आप थोड़ा सा इसको पाउस करके देखिए कि आपको कैसे apply करना है apply करने के बाद आपका selection होने का chance बहुत जादा है दोस्तों क्यूंकि आपको आपका कछी खाची वेकंसी देखने को मिल सगती है इसमें आप apply करना चाहते हैं तो आपको description में link मिल जाएगा direct link पे click करिए और उसके बाद आप website पे जा सकते हैं website पे जाने के बाद आपको हमने step बता दी इसमें लगभग total 18 step है 18 step के माध्यम से आपका form apply होगा हमने आपको बताया कि कैसे आपको registration करना है कैसे form भरना है इसके लवग क्या क्या सारी details चाहिए कैसे apply करना है और apply करने के बाद आपका selection होने का chance बढ़ जाएगा आप जब apply कर देते हैं दोस्तों तो आपको selection होने का chance बढ़ जाएगा और आपका selection हो जाएगा जिससे आप अच्छी काशी company में apprenticeship कर सकते हैं यह एक अच्छी काशी company है इसमें जो है आप apply कर सकते हैं दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही